हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning wish मैंने इसलिए कर दी, एक तो हैबिचुअल हो गई हूँ और मेनली मॉर्निंग में ही मेरे vlog स्टार्ट होते हैं, बट इस टाइम पे थ्री थर्टी का टाइम हो गया था, हम एयरपोर्ट के लिए निकल गए थे। मनीष आए थे थ्री ओ क्लॉक के आसपास आए थे। मैंने सब पैकिंग वैकिंग कर ही रखी थी, मैंने लास्ट vlog में शेयर करा था। तो बस जस्ट वो आए थे, उन्होंने कपड़े चेंज करे और शूज़ वगैरह चेंज करे थे और हम निकल गए थे। मार्केट में ही आई थी, कैब बुक कर ली थी मनीष ने। हम घर से निकले थे, हमें लगा हम मेट्रो से जाने वाले हैं, तो मैं बाहर की साइड आ गई थी निकल करके। फिर इन्होंने देखा तो कैब बुक कर रखी थी और इतनी ज़्यादा गर्मी थी, मतलब हमारी गली से आगे वाली गली में पूरी मार्केट है, तो वहाँ से उस गली से अपनी गली से बाहर वाली गली आने में भी इतनी गर्मी हो गई। पूरे हेयर जो थे ना वो मेरे चिपक रहे थे गर्मी की वजह से, पीछे नेक पे ना स्वेटिंग हो रही थी बहुत ज़्यादा। ये देखो बाल मैं आगे कर रही हूँ क्योंकि सारे बाल पीछे मेरे चिपक रहे थे। वैसे तो सेवन और सेवन टेन की थी हमारी जो फ़्लाइट थी, बट थोड़ा सा पहले निकलना होता है क्योंकि हमें जाने में भी एक एक घंटा लग जाएगा, अगर ट्रैफिक हो गया तो फिर तो और भी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और एयरपोर्ट पे थोड़ा सा पहले भी पहुंचना होता है चेकिंग वगैरह की वजह से। और थोड़ा सा ट्रैवल करने के बाद बेटू वहीं पे लेट गई थी, पीछे स्पेस था काफ़ी, मनीष आगे की साइड बैठ गए थे क्योंकि पीछे उन्होंने जाते ही पहले अपना ट्रॉली बैग रख दिया था, तो फिर लगा कि उनको कि पैर रखने में दिक्कत होएगी तो वो आगे ही बैठ गए थे। और यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं IGI airport. हमें पहुँचना था टर्मिनल टू पे और हम यहाँ आ गए थे टर्मिनल वन पे। अभी हम जा रहे हैं, टर्मिनल वन आ गया है, जो कि जाते ही हमारी यहाँ से जो जर्नी थी ना <laughs> उसमें पहली रुकावट ही आ गई थी कि मनीष ने ना टिकट्स में ना ध्यान से देखा नहीं। हमारी दो टिकट्स थी हमारे पास जो उसके प्रिंट थे। फर्स्ट वाला प्रिंट जो था आ, मतलब दिल्ली टू goa था और फिर goa टू दिल्ली था, तो उनको वहाँ हो गई कन्फ्यूज़न। ये देखो यहाँ हम एयरपोर्ट पहुँच गए और यहाँ हमने कैब वैब की पेमेंट वगैरह कर दी और कैब अपना चली गई थी। उसके बाद फिर हम सिक्योरिटी चेकिंग वगैरह पे जो अंदर एंटर के लिए होती है ना कार्ड, आपका आईडी वगैरह चेक करते हैं, तो उन्होंने हमारी टिकट्स वगैरह देखी तो उन्होंने हमें वहीं पर रोक दिया कि सर आपका जो <laughs> फ़्लाइट है वो टर्मिनल वन से नहीं टर्मिनल टू पर है, और टर्मिनल वन से टर्मिनल टू जो था वो टेन किलोमीटर्स अप्रॉक्स दूर था। तो फिर अब हमें समझ नहीं आ रहा था अब हम क्या करें, और टाइम भी बहुत कम हो गया था। I think मतलब साढ़े पाँच बजे के आसपास का टाइम हो गया था। लग रहा था यार फ़्लाइट ना छूट जाए, तीन तीन लोगों की टिकट्स ना वेस्ट हो जाएँ। तो वहाँ पे पूछा किसी सिक्योरिटी वगैरह से, तो उन्होंने बोला कि ये जो अंदर की साइड बसेस चल रही हैं ना ये आपको टर्मिनल टू पे ले जाएंगी। तो उन्होंने फोर्टी फोर्टी रुपीज़ की हम तीनों की टिकट्स ली थी और हमें पहुंचा दिया था। और काफ़ी रुक रुक के चल रही थी, अभी आपने देखा रुकी हुई है। तो इन्होंने भी हमें आ, मतलब छः दस या सवा छः बजे के आसपास जा कर के टर्मिनल टू पे पहुंचाया। टेन किलोमीटर्स का डिफरेंस था। I think terminal one जो है वो तो पालम के आसपास ही है, यहीं पे ही है, और जो टर्मिनल टू था वो गुड़गांव के आसपास बॉर्डर पे था I think, मैं श्योर नहीं हूँ। तो थोड़ा सा टाइम लग गया था पहुंचने में। और यहाँ पे मनीष अपनी कॉल्स वॉल्स पे लगे हुए हैं और हम जा रहे हैं यहाँ टर्मिनल टू की तरफ। बहुत लग रहा था इस टाइम पे, देखो शाम हो चुकी है, बिल्कुल धूप वगैरह सब गायब हो चुकी है। अभी तक हम एयरपोर्ट पे नहीं पहुँचे थे।
वो जल्दबाजी होती है ना, धूप धूप में कोई भी चीज़ भाग दौड़ करो तो दिमाग एकदम काम नहीं करता, तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी, दिमाग काम नहीं कर रहा था। और फाइनली फिर हम यहाँ पे टर्मिनल टू पे आकर के पहुँचे। अगर हम थोड़ा सा पहले भी देख लेते ना टिकट को तो वही कैब को हम टर्मिनल टू पे मतलब कन्वर्ट कर देते। तो उस टाइम हमने ध्यान नहीं दिया और टाइम भी बहुत कम था। अभी हमारा वहाँ से वहाँ आने में भी टाइम बहुत सारा लग गया था। अभी यहाँ से वहाँ जाने के लिए लग रहा था कि यार टाइम बहुत लग जाएगा, मतलब फ़्लाइट ना छूट जाए। तो फिर उसके बाद फाइनली हम यहाँ पे सवा छः बजे के आसपास टर्मिनल टू पे पहुँच। हम सॉरी बीच में कॉल आ गई थी जिसकी वजह से वॉइस ओवर ब्रेक हो गया। और उसके बाद फिर यहाँ टर्मिनल टू पे पहुँच करके मनीष ने हमारे बोर्डिंग पास वगैरह बनवाए इंडिगो का जहाँ पे लाइन वगैरह लगी हुई थी वहाँ से हमने अपना जो बैग वगैरह था, ट्रॉली बैग, वो सबमिट करा। और ये हैंड बैग था, ये ले जा सकते थे फ़्लाइट में, तो ये लेकर के हम साथ चले गए थे। इसमें छोटा मोटा सामान था, बाकी ये भी सारा वहाँ पे चेक होता है। तो वहाँ से बोर्डिंग पास वगैरह हमने लिया और यहाँ पे बैठ करके हम वेट कर रहे थे। ये देखो तीनों, मतलब थोड़ा टाइम रह गया था, पौने सात बजे के आसपास हमने ये सब फॉर्मेलिटी पूरी कर ली थी क्योंकि सवा छः बजे हम पहुँच गए थे। चेकिंग वगैरह हुई और बैगेज वगैरह जो टैग्स वगैरह लगते हैं वो सब हमने करवा दिया था। तो पौने सात बजे के आसपास हम यहाँ पे आ गए थे। पौने सात, हाँ पौने सात बजे के आसपास आ गए थे। और बस आए थे पाँच ही मिनट के अंदर हमको आ, मतलब आ, उसके लिए बोर्डिंग के लिए भेज दिया था उन्होंने। तब तक यहाँ पे हमने सोचा कुछ खाते हैं, बट टाइम नहीं था, तो हमने चलते चलते सिर्फ बेटू ने ये बिंगो लिए थे। वैसे तो मनीष ने हमारी फ़्लाइट की जो टिकट थी उसके अंदर मील ऐड करवाया हुआ था, बट बेटू को थोड़ा सा यहाँ पे कुछ खाने का मन कर रहा था, कुछ चिप्स वगैरह लेने का, तो चिप्स में यही बिंगो वगैरह ही मिले थे, तो एक पैकेट हमने ये ले लिया था। उसके बाद फिर हम यहाँ पे बोर्डिंग के लिए चले गए थे। हमारा जोन थ्री था, तो पहले जोन वन की बोर्डिंग हुई, फिर जोन टू की, फिर जोन थ्री की। उसके बाद फिर यहाँ पे हमने फ़्लाइट बोर्ड कर ली थी, हम फ़्लाइट में आ गए थे। बेटू ना सबसे ज़्यादा goa जाने की उसको एक्साइटमेंट नहीं थी और उसको सबसे ज़्यादा एक्साइटमेंट थी फ़्लाइट में बैठने की और फ्लाई कैसे करते हैं। मतलब होता है ना जब हम फर्स्ट टाइम हम ये एक्सपीरियंस लेते हैं तो हमारा हम देखना चाहते हैं, उस चीज़ को फील करना चाहते हैं कि ये कैसे होता है। और मैं यहाँ पे ना मतलब बहुत ज़्यादा देर तक फ़ोन ऐसे पकड़ के विंडो पे लगा करके बैठी रही। बेटू जो थी वो मेरे साथ फ़ाइट हो रही थी हमारी कि मैं विंडो सीट पे बैठूँगी, बोलती है मैं, तो नाराज़ हो गई। मैंने कहा बस मेरे को क्लिप लेने दो। तो बहुत देर तक यहाँ पे पंद्रह मिनट में इसको लगा के बैठी रही और बहुत लंबी रिकॉर्डिंग हो गई थी। उसमें से मैंने ये थोड़ा सा पार्ट कर कट करके ऐड करा है। और देखो यहाँ पे एयरपोर्ट पे कितने सारे प्लेन्स थे, कितने सारे, मतलब छोटे छोटे ये टॉय जैसे दिख रहे हैं, इतने सारे लाइन से आ, आ, क्या कहते हैं फ़्लाइट्स थी वहाँ पे। और फाइनली हम यहाँ पे टेक ऑफ कर दिया था। मतलब कुछ सेकंड के लिए मैं बहुत थोड़ा ही तो टाइम लगता है हमें वो टेक ऑफ करने के लिए, तो मैं इतनी देर तक इसको रिकॉर्ड करती रही कि एक छोटी सी क्लिप आ जाए, क्लिप आ जाए। बेटू भी मेरे को परेशान करती, मम्मा आप विंडो सीट छोड़ ही नहीं रहे हो, आप मेरे को परेशान कर रहे हो। मतलब उसको भी था ना कि वो विंडो से देखे सारी चीज़ें, और मेरे को था कि मेरे को थोड़ी सी क्लिप लेनी है, तो मैंने कहा कि मैं आपको रिकॉर्ड करके खुद से अच्छे से दिखा दूँगी।
फिर उसके बाद फिर हमने यहाँ पे बेल्ट वगैरह लगा के अपनी अपनी सीट ले ली थी। थोड़ा सा चलता है ना तो एकदम आँखों में, थोड़ा कानों में ना ग्रेविटी की वजह से कान थोड़े से सुन्न होने लगते हैं। तो फिर हम फाइनली बैठ गए थे और नाइट की जो फ़्लाइट होती है ना उसमें उतना मज़ा आता नहीं है क्योंकि बाहर का कुछ दिखता नहीं, एकदम अंधेरा अंधेरा सा दिखता है। और उसके बाद फिर यहाँ पे जो भी हमारा टिकट में हमने मील वगैरह ऐड करवाई थी वो आई थी। एक था सैंडविच था, थ्री ये जूसेस थे, तीनों के लिए एक एक जूस था। ये रहा बेटू का, ये दोरे हमारे, और साथ में ये हमने ऑर्डर करा था खाने के लिए एक सैंडविच था। सैंडविच मैंने अपने लिए करा था बट बेटू ने बोला कि ये मैं खाऊंगी तो उसने ले लिया था। और एक था पोहा और एक था ये क्या कहते हैं बिरयानी। सच कह रही हूँ, जब से मैंने ये पोहा और ये बिरयानी टेस्ट करी है ना, मेरा मन मतलब उठ गया है कि मैं कभी लाइफ में पोहा खाऊँ। इतना ख़राब टेस्ट मुझे लग रहा था। हो सकता है किसी को बहुत पसंद भी आए बट मेरे को ना ये जो रेडीमेड पैकेज होते हैं, पैक होते हैं ना, इसमें सिर्फ पानी डालना होता है। इसको एट मिनट्स के लिए उन्होंने बोला था कि इसको बंद रखना है, ये अपने आप रेडी हो जाएगा। और मेरे को खाने में वो इतना कच्चा कच्चा सा, कच्चा तो नहीं था लेकिन एकदम ज़्यादा बॉयल सा नहीं होता, बिल्कुल बॉयल सा एकदम टेस्ट आ रहा था। उसमें कोई मसाला नहीं, कुछ अच्छी सी टेस्ट भी नहीं आ रहा था बिल्कुल। मेरा सच में मन हट गया पोहा खाने से। आज के बाद मेरे को पोहा देखने का भी मन नहीं है जब से मैंने ये फ़्लाइट में पोहा खाया है। ये देखो बिल्कुल कुछ भी नहीं था, एकदम अजीब सा लग रहा था, एकदम ऐसा लग रहा था कि बेसन घोला है मैंने और बेसन ही बेसन खा रही हूँ। पता नहीं क्यों मुझे बेसन का फ्लेवर आ रहा था, बेसन का या पता नहीं राइस का कुछ इस तरह से अजीब सा फ्लेवर आ रहा था जो कि मैं याद भी नहीं करना चाहती, बहुत ही गंदा सा था। उसके बाद फिर हम यहाँ पे पहुँच गए थे goa एयरपोर्ट और हम यहाँ पे अपना ये हमारे को बोला था कि इस वाले बेल्ट पे आपके ट्रॉली वगैरह आएगी, जो हमारे लगेज वगैरह था वो यहाँ पे आएगा। तो हम वहाँ पे उसका वेट कर रहे थे, पंद्रह बीस मिनट लग गए थे और बाहर बहुत ही तेज़ बारिश हो रही थी। तो यहाँ पे मैं अपना वेट कर रही थी। बहुत मनीष अपने कॉल्स वगैरह निपटा रहे थे जो कि मिस्ड कॉल्स वगैरह आई हुई थी, क्योंकि फ़्लाइट में तो बंद हो जाता है फ़ोन, तो एक दो कॉल्स अपनी देख रहे थे जो इम्पोर्टेंट आई हुई थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे हम मस्ती कर रहे थे। <laughs> बेटू को ये बहुत पसंद आ गई थी तो इसी में वो काफ़ी देर तक खेलती रही। और उसके बाद फिर हम चले गए बाहर और क्या बोलते हैं कैब लेने के लिए, क्योंकि हमारे को एयरपोर्ट से काफ़ी दूर था हमारा, अंजुना बीच के पास हमारा गेस्ट हाउस था, होटल था, मतलब रूम था हमारा। तो हम बाहर आ गए थे टैक्सी के लिए और उसके बाद हमने यहाँ पे कैब वगैरह बुक करी थी और कैब ली। बारिश अभी थोड़ा सा रुक गई थी, goa का वेदर पता नहीं चलता कब बारिश होती है, कब धूप होती है और कब छाया हो जाती है। तो यहाँ पे हमने कैब ली और हम निकल गए थे अपने रूम की तरफ। और बस आज का vlog यहीं तक था। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसको like share and subscribe ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। Till then take care friends, bye bye. देखो यहाँ पे कितनी तेज़ बारिश आ रही थी। तो मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। Till then take care friends, bye bye.